हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रेनू और आज आपका Gokul Kitchen में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स,
आज की जो रेसिपी है बिल्कुल यूनिक और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि आज हम बनाएंगे कच्चे केले के छिलके की चटनी। जी हाँ दोस्तों, सुनने में थोड़ा अजीब ज़रूर लग रहा होगा, पर यकीन मानिए ये चटनी हमारे हर मील को डाइजेस्ट करने में हमारी बहुत ही मदद करता है, बहुत हेल्प करता है। तो आप ये चटनी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये केले की छिलके की चटनी कैसी लगी। तो हमने पहले केले को बॉईल कर लिया था और उसका आप साइड में जो दूसरी कटोरी में देख रहे हैं ना, ये वाला, ये हमने बॉईल किए हुए केले का ऐसे भूनकर बनाया था। ये भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसका वीडियो भी मैंने शूट नहीं किया है, इसका वीडियो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि ये कैसे बनाएंगे। और बचा हुआ जो छिलका था उससे हमने तैयार की है ये चटनी जो आप देख रहे हैं। बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही अमेजिंग है, इसका टेस्ट बहुत माइंड ब्लोइंग है। तो आप ये केले की चटनी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं हमने इसे कैसे तैयार किया है। तो आप इसे रोटी, पराठे, नान के साथ बहुत ही आराम से खा सकते हैं और बहुत ही इंजॉय करेंगे आप ये चटनी। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं हमने कैसे बनाया है। तो हमने ये देखिए केला जो बॉयल किया था उसका छिलका हमने ये ले लिया है और साथ में मैंने लहसुन, मिर्ची और धनिया पत्ती भी ली हुई है। तो इसे मैंने दोबारा वॉश नहीं किया है क्योंकि केले को पहले वॉश करके ही हमें बॉईल करना है। ये देखिए, तो मैं इसे दोबारा वॉश नहीं करूँगी और इसे मैं छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लूँगी। ऐसे ही रफली ही चॉप करूँगी, बहुत बारीक हमें चॉप नहीं करना है, कट नहीं करना है। ये देखिए, मैं ऐसे मोटे-मोटे कट कर लूँगी सबको। और उसके बाद हम धनिया पत्ती, मिर्ची और लहसुन हम ये ऐड करेंगे। तो मैंने छः से सात लिया है लहसुन की कलियाँ और तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जितना आपको तीखा चाहिए चटनी उतनी मिर्ची आप ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें सिर्फ दो मिर्ची ही ऐड करूँगी और थोड़े से डाल दूँगी मैं धनिया पत्ती। तो आप नॉर्मली ये धनिया मिर्ची लहसुन का तो बनाती हैं चटनी, तो आप ये भी ट्राई ज़रूर कीजिए। ये देखिए मैंने पीस लिया है थोड़ा सा पानी डालकर और हल्का सा डाल देंगे इसमें नमक और एक बार और घुमा लेंगे, ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए मैंने पीस लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी नींबू का रस। ये हमारे खाने को डाइजेस्ट बहुत अच्छे से करता है, तो आप ये ज़रूर डालिए और ये टेस्ट को भी बहुत बढ़ा देता है। तो चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा खट्टा लगेगा और केले का भी फ्लेवर आएगा। तो लहसुन, अदरक, मिर्ची इन सब का भी फ्लेवर जब एक साथ होता है ना कंबाइंड, तो इसका टेस्ट एकदम अमेजिंग हो जाता है। तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे comment बॉक्स में ज़रूर comment करके बताइएगा कि आपको ये चटनी कैसी लगी। और वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को subscribe kijiye और भी इंटरेस्टिंग वीडियो और ब्लॉग dekhne Ke लिए। तो देखिए मैंने इसे सर्व कर लिया है। आप इसे चाहें तो रोटी के साथ, पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, नान के साथ, सबके साथ ही बहुत ही आराम से खा सकते हैं और इसका, इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी share कीजिएगा ताकि वो लोग भी ये केले की चटनी, जो केले के छिलके की चटनी जो है वो भी इंजॉय कर सकें। देखिए सच में बहुत टेस्टी था फ्रेंड, तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए मुंह में पानी ज़रूर आ रहा होगा आपकी कि मैं भी फटाफट से बना ही लूँ, तो देर बिल्कुल मत करिए और आप इसे फटाफट से बनाइए और मुझे comment करके ज़रूर बताइए। अगर हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको आपकी कोई बनाई हुई रेसिपी मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप मुझे instagram पे शेयर कर सकते हैं, मैं वो रेसिपी आपको अपने यूट्यूब चैनल पर भी दिखाऊंगी। तो मुझसे जुड़े रहिए और चैनल को subscribe कर लीजिए और भी इंटरेस्टिंग वीडियो और ब्लॉग dekhne Ke लिए। तो thanks for watching, bye bye, thank you so much.